गुनगुन के पापा, मुझे आपसे कुछ बात करनी है।
बोलो, सुन रहे हैं।
आपको तनिको शर्म है कि नहीं?
काहे? हम शर्म काहे करे? हमका कोई नई नवेली दुल्हन है जो शर्म करे?
आप जो है ना, मेरा बात का हमेशा गलत ही उल्टा पुल्टा मतलब निकाल लेते हैं।
अरे भगवान, सीधा सीधी बोलो ना जो बोलना है, परेशान ना किया करो।
हम कह रहे थे कि आपको कुछ बुझाता है कि नहीं? हम यहाँ पे सारा दिन काम करें और आप है कि अखबारे में घुसे रहते हैं।
अब तुम्हारा बोलने का मतलब है हम तुम्हारा मदद करें घर के काम में, ये झाड़ू पोछा बर्तन करें मौगा के नियर।
आप जो है ना, हमेशा मेरे बात को उल्टा ही मतलब निकाल लेते हैं।
इतना घुमा फिरा कर बात ना करो, इतना
ठीक है, घर के काम करने के लिए एक नौकरानी को ला दीजिए।
का है? तुम कहीं जा रही हो का?
मतलब हम आप लोगों का काम कर रहे हैं तो मुझे नौकरानी से तुलना कीजिएगा?
पैसा कोई पेड़ पर नहीं उगता है जो हम इस सब फिजूल काम में उड़ाए। और तुम्हारे बाप के जैसे मेरा सरकारी नौकरी नहीं है, प्राइवेट जॉब है। एरी चोटी एक करते हैं तब जाके दो पैसा देखने को मिलता है।
ये मेरे पापा के बारे में उल्टा पुल्टा मत बोलिए, तो अभी मायके चले जाएंगे ना तो रहिएगा आप, आपका बेटी और ये पूरा घर, तब करते रहिएगा काम।
अरे भगवान, तुम नाराज काहे होती हो? थोड़ा दिन रुक जाओ, घर के काम के लिए एक नौकरानी लगा देंगे, उसमें कौन सा बड़ा बात है।
हम्म। मम्मी। क्या है?
वो ये कपड़ा धुलना था।
मैं तुम्हारे बाप की नौकर हूँ जो तुम लोगों का कपड़ा धोती रहूं, घर का काम करती रहूं? और इतनी बड़ी गधी हो गई अब तक अपना काम नहीं कर सकती हो। अब से खुद का काम खुद कर लिया करो, समझ गई ना?
मेरी तो कोई वैल्यू नहीं है इस घर में। खैर छोड़िए इस घर के बातों को, मेरी कोई वैल्यू रहे ना रहे, पर आप लोग मुझे थोड़ा सम्मान दे दीजिएगा, लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबाकर, बुझे ना? यही आप लोगों से विनती है मेरी।